हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है कम्युनिटी रेडियो WaqtKiAwaaz के यूट्यूब चैनल WaqtKiAwaazRadio में। मैं हूं आप सभी के साथ आपकी रेडियो होस्ट अंशिका और मैं उम्मीद करती हूं कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज हम लेकर आए हैं आप सभी के लिए एक लघु नाटिका यानी कि ड्रामा, जिसका टाइटल है बिटिया क्यों पराई। तो आप सभी जरूर सुने हमारे डिजिटल हैंडल यानी कि यूट्यूब चैनल WaqtKiAwaazRadio पर ये लघु नाटिका।
नमस्कार साथियों, आप सुन रहे हैं WaqtKiAwaaz 91.2 एफएम, आपका अपना बाजा, मेरे यानी आर्या चतुर्वेदी के साथ। साथियों, आज भी समाज में लड़कियों के साथ कई प्रकार के भेदभाव होते हैं, जबकि आज के समय में लड़कियां अपने माँ-बाप का नाम रोशन करके आसमान छू रही हैं। फिर भी आज के माता-पिता भाई अपनी उन्हीं बेटियों को आगे बढ़ने के लिए रोकते हैं और उनको घर की उसी चार दीवारी में कैद कर देते हैं। तो चलिए आज हम आपको अपनी इस लघु नाटिका में कुछ ऐसा ही सुनाने जा रहे हैं।
अरे फूली, कहाँ हो तुम? जरा इधर तो आना।
आई अम्मा, मैं इधर ही हूँ।
अरे फूली, मैं कब से तुमसे कह रही हूँ कि पापा और भाई को खाना दे दो, वो लेट हो रहे हैं।
अरे अम्मा, देती हूँ।
फूली, ओ फूली, सुन जरा।
हाँ भैया बोलो।
अरे मेरी घड़ी कहाँ मिल नहीं रही।
अरे भैया मुझे नहीं पता, अम्मा से पूछ लो। वैसे भी वो मुझे आपकी चीजें छूने नहीं देती हैं।
अम्मा जरा मेरी घड़ी तो देना।
लाई बेटा।
अरे फूली, तेरे भी स्कूल से फोन आया था।
फोन और फूली के स्कूल से क्यों आया था?
अरे इसके स्कूल वाले बच्चों को बाहर ले जा रहे हैं घुमाने।
पापा उनसे बोल दो वो नहीं आ रही है।
हाँ सक्कू सही कह रहा है।
पर क्यों नहीं जा सकती, सभी तो जा रहे हैं।
एक बार बोला ना कि नहीं जाना, बस नहीं जाना।
चल सक्कू, अब तेरे को कितना समय लगेगा तैयार होने में?
हाँ पापा, जूते पहन के आता हूँ।
अच्छे से जाना, ध्यान रखना सक्कू का।
अम्मा मुझे भी जाने दो ना।
भाई और पापा निकले नहीं कि रोकर कर दिया आप शगुन। जा जा के भैंस को चारा और पानी पिला कर आ।
अरे फूली, आज तू स्कूल क्यों नहीं आई?
अरे क्या बताऊं, घर पर काम बहुत था ना।
तेरे घर पर तो रोज ही काम रहता है।
हाँ तो स्कूल जाके कौन सा तुम लोग जग जीत लोगे, बनाना तो रोटी ही है।
अरे आंटी, मैं भी अपने घर का काम करती हूँ पर डेली स्कूल जाती हूँ।
आंटी, ऐसा किसने बोला आपसे?
अरे इसमें कहने की क्या बात है, वैसे भी सभी लड़कियों को रोटी ही बनानी होती है।
नहीं आंटी, पहले मैं पढ़ के नौकरी करूँगी।
वो तो कुछ दिन बाद तुझे पता चलेगा।
क्या कहना चाह रही हो, मैं समझी नहीं।
अभी दसवीं कक्षा पास की है तुम दोनों ने।
हाँ तो?
बारहवीं जैसे तैसे पास कर लो तुम दोनों को पराए घर जाना है।
लेकिन माँ, मैं तो बारहवीं के बाद भी पढ़ूँगी।
अच्छा गाँव का माहौल देख रही है तू? रिया अब तू अपने घर जा, मेरी बेटी को भड़का मत।
हाँ जाती हूँ फूली, कल स्कूल में मिलते हैं।
हाँ देखती हूँ।
अम्मा, ओ अम्मा, कहाँ हो तुम?
अरे क्या हुआ, सो रही थी, इतना क्यों चिल्ला रहे हो?
देखो आपका सक्कू बारहवीं में पास हो गया है।
हाँ सक्कू की अम्मा, हमारा सक्कू स्कूल में पास हो गया है।
ओ रेनू की अम्मा, ओ रिया की अम्मा, सुनो सुनो, हमारा सक्कू पास हो गया।
बधाई हो जीजी, एक बात पूछूँ?
हाँ पूछो ना जीजी।
अरे जीजी, हमारी फूली दसवीं कक्षा में टॉप किया था।
अरे जीजी वो तो घर की छोरी है, वो तो पराए घर जावेगी। सुन तेरा भाई ना पास हो गया है।
सच में अम्मा?
हाँ तू भी जल्दी जाके मिठाई बना ले।
मिठाई क्यों?
अरे फूली सबको खिलानी जो है।
अरे जीजी, जब फूली ने टॉप किया था तब तो आपने नहीं मिठाई खिलाई थी।
सुनो अम्मा, मैं दोस्तों के साथ बाहर घूमने जा रहा हूँ।
हाँ जा बेटा जा, और रात को जल्दी घर आ जाना। सुनो जी आपसे एक बात कहनी थी।
हाँ हाँ बोलो, क्या कहना है?
हमें लगता है फूली की पढ़ाई बंद करवा देनी चाहिए।
लेकिन अभी इतनी जल्दी क्यों? अभी तो उसने दसवीं पास किया है।
हाँ तो अब फूली को पढ़ा के क्या फ़ायदा, पैसे खर्च होंगे।
लेकिन एक बार फूली से पूछ लो।
अरे फूली से क्या पूछना, सक्कू से पूछ लेती हूँ।
तो फिर ठीक है, जैसी मर्जी।
अरे सक्कू मैं सोच रही थी कि क्यों ना अभी फूली की पढ़ाई बंद करवा दें।
हाँ अम्मा, ये तो और भी अच्छी बात है, वैसे भी बाहर का माहौल अच्छा नहीं है।
लेकिन भैया आप तो और भी पढ़ोगे।
अरे हाँ, इस घर का वारिस हूँ मैं।
सही तो कह रहा है सक्कू।
लेकिन माँ, आप सभी लोग तो बोलते हो कि बेटा बेटी एक समान होते हैं।
अरे फूली ये सब कहने से ही अच्छा लगता है।
देखो अम्मा, कैसे ये हमसे बराबर लड़ रही है।
अभी तो दसवीं पास की है, अगर बारहवीं पास कर लेती तो क्या करती है।
अम्मा अब कल से फूली स्कूल नहीं जाएगी, बस नहीं जाएगी तो नहीं जाएगी।
नहीं, मैं तो स्कूल जाऊंगी।
सुन रहे हो जी, कैसे जुबान चला रही है छोरी, ये निकला इसकी पढ़ाने का नतीजा।
मैं तो कहता हूँ लड़कियों को पढ़ाना ही नहीं चाहिए।
अब आप लोग चाहे जो भी कहें, मैं तो पढ़ूंगी।
कैसे पढ़ेगी तू, मेरे पास तेरे पढ़ाने के लिए पैसे नहीं है।
कोई बात नहीं अम्मा, मैं तो दोस्तों से उधार लेके पढ़ लूँगी।
देखो जी ये छोरी हमारी बात ना मानकर आगे की पढ़ाई कर रही है।
करने दो जो जी चाहे।
दो साल बाद फूली ने बारहवीं में भी टॉप किया।
और उसे एक प्राइवेट कंपनी में अच्छी सी नौकरी मिल गई। फिर उसके माँ बाप को एहसास हुआ कि ऐसा उन्हें अपने बच्चों के साथ बिल्कुल नहीं करना चाहिए। बेटी हो या बेटा, एक समान होते हैं। अगर बेटा घर का चिराग है तो बेटी भी आपकी शान है। बेटी को पढ़ाओ, बेटा को भी पढ़ाओ, आपके लिए दोनों ही बराबर हैं। तो कभी भी साथियों, अपने बेटा और बेटी में भेद नहीं करना चाहिए। अगर बेटा नाम रोशन करता है तो बेटी भी नाम रोशन करती है। फूली की जब नौकरी लगी तब उनके माँ बाप को लगा कि बेटी और बेटा समान होते हैं।
आज मुझे एहसास हुआ कि मैं तुझे लड़की समझकर तेरी पढ़ाई बंद करवा रहा था, लेकिन आज तूने ही हमारा नाम रोशन किया।
तो साथियों, आपने सुना कि हमारी फूली आगे पढ़ना चाहती है, पर उसके अपने ही उसे रोक देते हैं। क्या लड़की का जन्म केवल शादी करने के लिए ही होता है? जरा विचार कीजिए। हम फिर मिलेंगे आपको अपने बाजे 91.2 एफएम WaqtKiAwaaz में। तब तक के लिए नमस्कार।